संभल में बारात की बस में सीट पर बैठने को लेकर दो पक्षों के बीच जमकर खूनी संघर्ष हुआ है। पिता पुत्रों सहित चार लोग गंभीर रूप से घायल हुए हैं। घटना की जानकारी मिलने के बाद मौके पर पुलिस पहुंच गई और घायलों को मेडिकल के लिए अस्पताल भेजा है। दो पक्षों के बीच खूनी संघर्ष होने का पूरा मामला जनपद संभल के थाना नखासा क्षेत्र के गांव रुकनुद्दीन सराय का है। गांव निवासी पप्पू के पुत्र राहुल की बारात अमरोहा गई थी। बारात वापस लौटते समय बस में सीट पर बैठने को लेकर चंद्रभोज पुत्र रामकिशन और राजेंद्र पुत्र बांके के बीच झगड़ा हो गया। दोनों पक्षों के लोग आमने सामने आ गए। पहले काफी देर तक कहासुनी हुई और उसके बाद मारपीट शुरू हो गई। इस झगड़े में एक पक्ष के चंद्रभूषण, रामकिशन प्रदीप, दीपक पुत्र चंद्रभोज, भतीजा अमित पुत्र भूकन सरन घायल हो गए। मारपीट करने का आप गांव के ही राजेंद्र पुत्र बैंक पवन पुत्र राजेंद्र दयाराम जितेंद्र आकाश महेश व अरुण पर लगा है। थाना प्रभारी योगेश कुमार ने बताया कि गांव रुकनुद्दीन सराय में दो पक्षों के बीच मारपीट हुई है। मौके पर शांति व्यवस्था कायम है। घायलों को मेडिकल के लिए अस्पताल भेजा गया है। घटना की जांच की जा रही है। जो भी दोषी होगा उसके विरुद्ध विधि कार्रवाई की जाएगी। Bureau report.